दोस्तों, अब पाकिस्तान में भी Tiktok की monetization आ चुकी है। जैसे कि हम यूट्यूब से कमाते थे, फेसबुक से कमाते थे, ऐसे ही Tiktok से भी आप पैसे कमा सकते हो, अपने account को मोनिटाइज करवा सकते हो। किस तरह करना है, पैसे किस तरह कमाने हैं, सबसे पहले ये वाला एग्जांपल देखें। मेरे दो अकाउंट्स बने हुए हैं, ठीक है, दो अकाउंट्स मैंने बनाए हैं आप लोगों को दिखाने के लिए कि ये मेरी अर्निंग है, रियल है, मेरे पास ही है ये account. लेकिन दोस्तों यहाँ पर पॉलिसी ये है कि आपका जो पुराना account है ना, जो कि आप यूज़ कर रहे हो, वो मोनिटाइज नहीं होगा, लेकिन आपको न्यू account, ठीक है, यूएस का एक न्यू account बनाना होगा। वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, किस तरह यूएस का account बनाना है और किस तरह वहाँ पर फॉलोअर्स गेन करने हैं, हासिल करने हैं, ठीक है, ये चीज़ भी मैं आपको बताऊंगा। काफ़ी लोगों ने account बनाना तो आपको सिखाया होगा, लेकिन आपको फॉलोअर्स कैसे मिलेंगे, आप अपने चैनल को मोनिटाइज कैसे करोगे, ये चीज़ मैं आपको बताऊंगा। और किस तरह का आपको टॉपिक लेना है, किस तरह की आपको वीडियो बनानी है, वो भी इसी ही वीडियो में मैं आपको समझा दूंगा और आप अच्छे तरीके से समझ जाओगे। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि Tiktok की monetization सिर्फ यूएस में आन है, लेकिन हम जैसे पाकिस्तानी लोग पाकिस्तान में रहकर यूएस का account बनाकर अपने Tiktok account को मोनिटाइज कर रहे हैं और वहाँ से पैसे कमा रहे हैं। किस तरह? तो आपकी मोबाइल में प्ले स्टोर होगा, प्ले स्टोर में जाके एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है। यहाँ पर आप सर्च में लिखेंगे ब्रोसेक, ये वाली इसकी स्पेलिंग है, ये स्पेलिंग आप याद रखें, B R O W S E C। इसको पढ़ते पता नहीं क्या है, मैंने ब्रोसेक पढ़ा। इसको आप इंस्टॉल करेंगे, मैंने ऑलरेडी अपनी मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर दिया था। इसको यहाँ पर ओपन करते हैं जी। तो ये रहा इसका इंटरफेस, बिल्कुल सिक्योर वीपीएन है, आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी क्योंकि ये हमने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया। तो यहाँ पर आप यूएस को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स को सेलेक्ट करेंगे। इस कंट्री को हम सेलेक्ट करके यहाँ पर कनेक्ट करेंगे। थोड़ा सा वेट करते हैं। तो दोस्तों फाइनली हमारा वीपीएन कनेक्ट हो चुका है। अभी आपको क्या करना है, गूगल क्रोम में जाना है, ठीक है, जहाँ पर हम गूगल से Tiktok चलाएं। आप अपने एप्लीकेशन से Tiktok नहीं चलाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको गूगल पे सर्च करना है W W W dot TikTok dot com, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर सर्च करनी है तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ये है डेस्कटॉप मोड। तो ये कैसे होता है मोबाइल में, तो थ्री डॉट में आप जाएंगे, थ्री डॉट में, उसके बाद नीचे आपको डेस्कटॉप साइट या डेस्कटॉप मोड का ऑप्शन आपकी मोबाइल में मिल जाता है, ठीक है। तो फिर आप डेस्कटॉप मोड को ऑन करेंगे। जिस तरह मेरा ये ऑन है ना, आपका ऑफ होगा। अगर आपका ऑफ है तो ऑन करना है, ठीक है। तो फिर इस तरह आप जूम और जूम आउट भी कर सकते हैं। सिंपली आप लॉगिन में जाएंगे, ये थोड़ा सा मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ। लॉगिन का ऑप्शन है ना, इसको आप क्लिक करोगे जी तो ये वाला ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। तो नीचे आपको साइन अप में जाना है। साइन अप में जाने के बाद यूज़ फ़ोन और ईमेल करना है। यहाँ पे आप अपना मंथ सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, किस मंथ में आप पैदा हुए थे, अगस्त। और यहाँ पे आपको अपना दिन सेलेक्ट करना है कि कौन से दिन आप पैदा हुए थे, कौन सी तारीख थी वो।
तो यहाँ पे 16 तारीख और ईयर यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि कौन से साल में आप पैदा हुए थे। तो यहाँ पर 18 साल से ज़्यादा एज लिखना, ठीक है। अगर आप 17 साल के हो या 16 साल के हो, कम एज है, 18 से नीचे एज है, तो लेकिन फिर भी 18 से ज़्यादा उम्र लिखना, वरना वायलेशन में आपका account बैंड भी हो सकता है। ये चीज़ याद रखना, ठीक है। तो मैं अपनी एज सेलेक्ट करता हूँ ये वाली, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर मांग रहा है, लेकिन हमारे पास यूएस का तो फ़ोन नंबर नहीं है। तो यहाँ पे साइन अप विद ईमेल, इस ऑप्शन को आप सेलेक्ट करोगे तो नीचे आपको ईमेल मांगेगा। तो यहाँ पे आपको अपनी ईमेल लगानी है। तो मैं फटाफट अपनी ईमेल लगा देता हूँ। जी मैंने ईमेल और पासवर्ड लगा दिया है। अभी आपको सेंड कोड में जाना है। जो ईमेल आपने लगाई है वहाँ पर एक ओटीपी कोड जाएगा, ठीक है। वो कोड यहाँ पर एंटर करोगे तो आपका account बन जाएगा। मैंने ओटीपी कोड लगा दिया जो कि मेरी जीमेल में आया था। इस ऑप्शन को ऑन करना है, फिर आप नेक्स्ट में जाएंगे। नेक्स्ट में जाने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर आप अपना यूज़र नेम लिखोगे। मैंने लिखा मिस्टर सद्दाम हुसैन। या आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, आपका account बन जाएगा। बहुत ही आसान है। अब आप अपने TikTok एप्लीकेशन में जाएंगे। ये रहा मेरा ओरिजिनल account. तो यहाँ पे ऐड account में जाना है। ऐड account में जाके लॉगिन में जाना है नीचे वाले ऑप्शन में। फिर आप यूज़ फ़ोन और ईमेल करना है। यहाँ पर आप अपनी वो ईमेल लगाएंगे जिस पे हमने यूएस का account बनाया, ईमेल और पासवर्ड। फिर आपको लॉगिन करना है। यहाँ पर दो सेम चीज़ों को सेलेक्ट करोगे तो आपका account ओपन हो जाएगा। बिल्कुल आसान है। तो दोस्तों ये रहा हमारा यूएस का account. थ्री लाइन में जाना है, क्रिएटर टूल्स में जाना है, यहाँ नीचे क्रिएटिविटी प्रोग्राम बीटा का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। इस चीज़ को आपको लाजमी समझना चाहिए। TikTok monetization के लिए 18 से ज़्यादा आपकी उम्र होनी चाहिए, इसलिए account बनाते वक्त उम्र हमेशा 18 से ज़्यादा लिखा करें। दूसरी बात, 30 दिन में 1 लाख व्यूज़ आपको हासिल करने हैं। और तीसरी बात, 10,000 फॉलोवर्स आपके TikTok account में होने चाहिए, तब आप एलिजिबल हो जाएंगे, तब ही आप TikTok monetization के लिए अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों ये टारगेट इतना मुश्किल नहीं है, 10-15 दिन में ये टारगेट कंप्लीट हो जाता है। अगर आप मेरे हिसाब से चलते हो ना तो 10-15 दिन में आप अपने TikTok account को मोनिटाइज कर सकते हो। अभी जाके अपने प्रोफाइल को फिल करते हैं थोड़ा सा। एक मेरी ज़रूरी बात हमेशा याद रखना, वरना इस account से हाथ धो बैठोगे। ये account आपका परमानेंट डिमोनिटाइज भी हो सकता है, ठीक है, अगर आपने ये गलती की तो। ये गलती काफ़ी लोग करते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी लोगों के account डिमोनिटाइज हो चुके हैं। फिर आपकी सारी जो मेहनत है ना, दस हज़ार जो आप फॉलोवर्स करते हो, दस हज़ार फॉलोवर्स और इतनी मेहनत करते हो, वो सारी मेहनत आपकी ज़ाया हो जाती है सिर्फ एक गलती की वजह से। वो गलती कौन सी? वो ये है कि TikTok चलाने से पहले आपको ये वीपीएन ऑन करना है। अगर आप ये वीपीएन ऑन नहीं करते तो TikTok वाले भाई समझ जाते हैं कि इसने वीपीएन चलाकर अपने Account को मोनिटाइज़ किया है, तो फिर उस वक्त ही कुछ ही सेकंड्स में आपका डीमोनिटाइज हो जाता है। Tiktok वालों को आपकी मेहनत नज़र नहीं आती, आपके account को डिसेबल कर देते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप ये वाली गलती कभी भी नहीं करेंगे। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि दस हज़ार फॉलोअर्स आप कैसे कर सकते हो कुछ ही दिनों में, ताकि आप monetization के लिए अप्लाई कर सको, क्योंकि ये रिक्वायरमेंट है कि दस हज़ार आपके फॉलोवर्स होने चाहिए। तो होम में आएंगे, यहाँ पर सर्च में आएंगे, यहाँ पे आप क्रिकेट सर्च करोगे तो क्रिकेट की काफ़ी सारी वीडियोस वायरल होती है। दोस्तों आप क्रिकेट की वीडियोस पे व्यूज़ देखो, लाखों में मिलियंस में जाती है, मिलियंस में लाइक्स आती हैं, क्योंकि पूरे कंट्री के लोग क्रिकेट्स देखते हैं। तो मैं आपको ये कहूँगा कि भाई क्रिकेट की वीडियो बनाओ अगर आपके पास कोई कंटेंट नहीं है। अगर आपके पास कोई कंटेंट नहीं है, एक मिनट से ज़्यादा आप वीडियोस नहीं बना सकते अपने फेस के साथ। तो मैं आपको यही कहूँगा कि भाई क्रिकेट की वीडियो उठाकर, ठीक है, आप अपने यूएस के account में लगाओ। काफ़ी लोग, ये जो लोग हैं ना, पैसे कमा रहे हैं भाई, ये पैसे कमा रहे हैं, डॉलर्स कमा रहे हैं, आठ सौ डॉलर, नौ सौ डॉलर, हज़ार डॉलर पर मंथ इसकी अर्निंग है। और अगर आप मेरी तरह लॉन्ग वीडियोस बना सकते हो, एक मिनट से ज़्यादा कैमरा के सामने किसी भी टॉपिक के ऊपर बोल सकते हो, तो मैं तो आपको ये कहूँगा कि भाई अपना कंटेंट बनाओ, फिर आप बेस्ट हो, ठीक है। अगर मेरी तरह एक मिनट से ज़्यादा आप वीडियो बना सकते हो, कैमरा के सामने आपको बोलने में कोई परेशानी नहीं होती, तो मैं तो आपको ये कहूँगा कि यूएस का account बनाओ। काफ़ी बड़ी बड़ी जो स्टोरीज़ होती है ना, दो मिनट की, तीन मिनट की, चार मिनट की, उस पर वीडियो बनाओ। अगर आप वहाँ से आठ सौ, नौ सौ डॉलर ना कमा पाओ तो मेरा नाम ही चेंज कर देना। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर मेरी वीडियो से आपका थोड़ा सा भी फ़ायदा हुआ है ना, तो आप अपने भाई के लिए दुआ लाजमी करना, ठीक है जी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।